फाइव बता दीजिए। इवन एक बच्चे का भी डाउट डाउट है तो उसको मैं करवाऊंगा। क्वेश्चन फाइव बता दीजिए आप। No sir, no sir, no sir, no sir. Rajlakshmi का कहना है यस सर डाउट है। ओके चलिए पहले ये कर लेते हैं फिर। देखो डाउट तो डाउट है, चाहे एक बच्चे का हो चाहे सभी का हो, क्वेश्चन मैंने कराना ही है। चलिए सर, अब ये सवाल भी सीए इंटर में पूछा गया है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव, होपफुली आपको विजुअल हो। चलिए सर, कहता है इसमें the cost of capacity five thousand unit given below, यानी ये जितने भी खर्चे हैं ये सब पांच हजार कैपेसिटी पे आपको गिवन है, पांच हजार कैपेसिटी पे सारा गिवन है ये। आगे कहता है for a variation twenty percent capacity above और बिलो, कहता है कि भैया इससे हमें पांच हजार से बिलो जाना है ट्वेंटी परसेंट मतलब चार हजार, और पांच हजार से ऊपर जाना है मतलब इसका ट्वेंटी परसेंट छह हजार। Individual expense vary indicate, find out the cost of production level चार हजार और छह हजार। इसने खुद ही बता दिया चार और छह पे बताओ। जी सर, तो हमें पांच हजार पे भी बनाना है, चार हजार पे भी बनाना है और छह, तीनों के बना लेते हैं, चार पांच छह। तो सर ठीक है, चार पांच छह का बनाते हैं, फॉर्मेट बना लेते हैं। ओहो, एक दो तीन, एक दो तीन, चलिए ठीक है डन। कुछ बच्चे कह सकते हैं सर नहीं विजुअल है, उनके लिए थोड़ा नीचे कर देते हैं, डन। ये चार हजार यूनिट पे काम, ये पांच हजार यूनिट पे काम, ये छह हजार यूनिट पे काम पर्टिकुलर। सबसे पहले वेरिएबल कॉस्ट, सबसे पहले लेंगे वेरिएबल कॉस्ट। क्या सेमी वेरिएबल भी है? देख लेते हैं, बिल्कुल सेमी वेरिएबल भी है इसमें।
एंड फिक्स भी है। चलिए सर, फर्स्ट पॉइंट है मटेरियल। कहता है पांच हजार यूनिट पे सर पच्चीस हजार है, पच्चीस हजार पांच हजार, तो एक यूनिट की अगर पर यूनिट कॉस्ट निकाल लें तो पच्चीस हजार डिवाइडेड बाय पांच हजार करोगे तो एक का आ गया that is पांच, तो ये हो जाएगा बीस हजार और ये हो जाएगा पाँच छः तीस हजार। डन। लेबर कहता है पंद्रह हजार, सेम लेबर भी कर लेते हैं। लेबर है पंद्रह हजार और ये गिवन है आपको पाँच हजार पे, that is तीन रुपये, तो बारह हजार, पंद्रह हजार और छः तिया अठारह हजार। पावर, पावर अस्सी परसेंट वेरिएबल, तो यानी सेमी का पार्ट हो जाएगा। पावर वेरिएबल और फिक्स, तो कहता है अस्सी परसेंट, तो पावर की बात करें तो पावर है सर हमारा बारह सौ पचास का अस्सी परसेंट फिक्स, बारह सौ पचास का अस्सी परसेंट फिक्स। सर ये हम आंसर मैच कर लेते हैं फिर। आप ब्लर आ रहा है बताइए मुझे, मुझे तो क्लियर दिख रहा है, वैसे अगर ब्लर है तो बताइए। नहीं मैं सारा चलूंगा एक एक करके, आप सातवां आठवां छठा करने से कोई फायदा नहीं है आपको, मैं सारा करूंगा सीक्वेंस वाइज, ठीक है ना। हाँ, बारह सौ पचास का एट्टी परसेंट एक हजार और बाकी दो सौ पचास, तो अस्सी परसेंट वेरिएबल है, एक हजार दो सौ पचास फिक्स है, two fifty two fifty and two fifty. और वेरिएबल वाले में अगर बोलता है हज़ार है और सर ये पाँच हज़ार यूनिट पे है हज़ार का खर्चा, तो हज़ार डिवाइडेड बाय पाँच हज़ार तो बीस पैसे का ज़ीरो पॉइंट टू, तो ज़ीरो पॉइंट टू इंटू में चार हज़ार करेंगे तो आठ सौ, ये हज़ार और ये बारह सौ। चलिए सर, रिपेयर कहता है पिछहत्तर परसेंट वेरिएबल है दो हज़ार में से, तो दो हज़ार का पिछहत्तर परसेंट, तो दो हज़ार का पाँच सौ और पंद्रह सौ, तो पाँच सौ तो फिक्स है रिपेयर का, फिक्स कॉस्ट पाँच सौ।
वेरिएबल कहता है ये पंद्रह सौ, that is divided by पाँच हज़ार, तो पंद्रह सौ डिवाइडेड बाय पाँच हज़ार, तीस पैसे आ रहे हैं, जीरो पॉइंट थ्री। इसको मल्टीप्लाई करते जाओ, तीस पैसे इंटू चार, बारह सौ, पंद्रह सौ और अठारह सौ, ठीक है। इसको और नीचे ले जाया जाए। कहता है store hundred percent variable, store hundred percent variable कितने रुपए का है सर? हजार का। वेरी सिंपल, हजार डिवाइडेड बाय पाँच हजार is equal to zero point two, यानी आठ सौ, एक हजार, एक हजार के बाद बारह सौ, ये भी हो गया। इंस्पेक्शन ट्वेंटी परसेंट वेरिएबल है, तो पाँच सौ का ट्वेंटी परसेंट यानी सौ रुपये वेरिएबल, बाकी चार सौ फिक्स है। Inspection charge, variable cost and fix cost. तो वेरिएबल कॉस्ट की हम बात करें, फिक्स तो हो गए चार सौ। जिसको डाउट हो जब मैं पूछूं तो बिल्कुल बताइएगा आप। सौ डिवाइडेड बाय पाँच हज़ार, सौ डिवाइडेड बाय पाँच हज़ार, सौ डिवाइडेड बाय पाँच हज़ार, ये होगा सौ डिवाइडेड बाय पाँच हज़ार, जीरो पॉइंट टू, ये होगा अस्सी, ये होगा सौ, एक सौ बीस। डेप्रीशिएशन हंड्रेड परसेंट फिक्स्ड, तो यहां आ जाएगा डेप्रीशिएशन फिक्स, कितने रुपए डेप्रीशिएशन? दस हजार। चलिए sir, ad, admin hundred percent fix, sorry admin है पच्चीस परसेंट वेरिएबल, तो एडमिन पच्चीस परसेंट वेरिएबल है और बाकी फिक्स है, तो इसी के अंदर जाना है सर। That's why मैंने थोड़ा जगह छोड़ दिया था। यहाँ एडमिन। चलिए अब वक्त आ गया इसको थोड़ा छोटा करने का।
Depreciation, depreciation, admin, fix and variable. Admin का कहना है सर हमारा एडमिन है पाँच हज़ार, पाँच हज़ार में से पच्चीस परसेंट बारह सौ पचास है हमारा वी सी और बाकी सैंतीस पचास है हमारा फिक्स, तो सैंतीस पचास, सैंतीस पचास, सैंतीस पचास, वेरिएबल बारह सौ पचास है तो बारह सौ पचास डिवाइडेड बाय पाँच हज़ार, तो कितना आता है बारह सौ पचास डिवाइडेड बाय पाँच हज़ार, पच्चीस पैसे इंटू चार हज़ार, एक हज़ार, बारह सौ पचास और छः हज़ार, पंद्रह सौ। चलिए sir, selling fifty percent variable, oh my god, इससे तो फिक्स को तो एकदम नीचे ही ले जाना पड़ेगा। आ जाओ भाई तुम फिक्स बहुत नीचे आ जाओ आप। चलो फिक्स को मिटा के दोबारा ही लिख लेते हैं, शिट, फिक्स को मिटा के दोबारा लिख लिया जाए। यहाँ लिखते हैं फिक्स कॉस्ट, जिसके अंदर है सर डेप्रिसिएशन दस हज़ार, दस हज़ार, दस हज़ार। अब इसके बाद आ गया selling overhead, selling overhead sir fixed and variable. कहता है तीन हजार का फिफ्टी परसेंट यानी पंद्रह सौ फिक्स है, बाकी पंद्रह सौ वेरिएबल डिवाइडेड बाय पाँच हजार, that is तीस पैसे, तो बारह सौ, पंद्रह सौ और अठारह सौ। चलिए साहब ये हो गया वेरिएबल। इसके बाद टोटल कॉस्ट, जिसका कोई काम नहीं है, कॉस्ट पर यूनिट कोई काम नहीं है। आपसे पूछा था इसने कि आपको एक्सपेंस कहना है find the cost per unit production. Per unit cost में अलग से या यहीं निकाल के दिखा देंगे, ठीक है। और सर ये आ गया हमारा यहाँ टोटल, और ये टोटल यहाँ आ गया, ठीक है। थोड़ा ऊपर कर दे चलेगा। तो ये आ गया बीस, बारह हजार आठ सौ और बीस हजार, बत्तीस आठ सौ। ये आ गया पच्चीस हजार, पंद्रह हजार, एक हजार, इकतालीस हजार, तीस हजार, अठारह हजार, बारह सौ, उनचास दो सौ, उनचास दो सौ, आठ सौ, दो सौ पचास, पाँच सौ, बारह सौ अस्सी, पचास, एक हजार, पंद्रह सौ, बारह सौ, दस, छः सौ अस्सी।
आप भी टोटल करिएगा फटाफट से, मैं भी कर रहा हूं, और क्रॉस वेरीफाई कर लीजिएगा। ग्यारह सात सौ पचास, बारह सौ, दो सौ पचास, पाँच सौ, बारह पाँच सौ नब्बे, क्रॉस जरूर करिएगा। और ये दस टोटल बारह पाँच सौ अस्सी प्लस दस हज़ार प्लस इसका आ गया इकहत्तर नौ सौ सात सौ नब्बे, दूसरे का इकतालीस हज़ार बासठ सात सौ पचास, बत्तीस आठ सौ, तिरपन चार सौ अस्सी। जी सर, चलिए कॉस्ट निकाल लें हम। कॉस्ट पर यूनिट पूछा था तो चार हज़ार का निकाल लेंगे और पाँच हज़ार का और छः हज़ार का। हालांकि मेरे पास जगह नहीं है, मैं इसी के नीचे बस डिवाइड कर देता इसको, इसको डिवाइड कर दूंगा, अस्सी है ये, इसको डिवाइड चार हज़ार से, अगर आपको विजुअल है तो मैं इसको डिवाइड चार से, इसको पाँच से और इसको छः से, जो कि काम मैं इधर करने वाला हूँ। तो चार हज़ार पे is equal to is equal to is equal to तिरपन चार सौ अस्सी डिवाइडेड बाई चार हज़ार, चार हज़ार पर आ गया तेरह पॉइंट सैंतीस और इसका है सड़सठ बासठ सात सौ पचास डिवाइडेड बाय पाँच हज़ार। ऑल्दो इसका तो दे ही रखा था बारह पॉइंट पचपन और इसका है इकहत्तर सात सौ नब्बे, इसका निकालना पड़ेगा सर, इकहत्तर सात सौ नब्बे डिवाइडेड बाय छः हज़ार, ग्यारह point nine eight nine six five. लीजिए सर डन। किसी की कोई दिक्कत है तो पूछ सकते हैं फटाफट।